दोस्तों, अगर आप घुटनों में दर्द की प्रॉब्लम से परेशान हैं तो ये नुस्खा 10 मिनट में ही अपना असर दिखाना शुरू कर देगा। इसको यूज़ करते ही आपको महसूस होगा कि घुटनों की जकड़न खुल गई है और आपके घुटनों में बहुत ताकत आ जाएगी। आपके जीवन की इस गंभीर समस्या से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा और आपको लाइफ का भरपूर मज़ा आ जाएगा। ये नुस्खा बनाने के लिए आपको सिर्फ़ अपनी रसोई में से तीन चार छोटी छोटी चीज़ें लेनी होगी, जिनमें से पहली चीज़ है लहसुन। इस नुस्खे में लहसुन यूज़ करने के दो बड़े फ़ायदे आपको मिलेंगे। पहला ये कि लहसुन घुटनों में ग्रीस भी बनाता है और दूसरा ये कि लहसुन घुटनों की सूजन भी ठीक करता है। तो घुटनों का दर्द जड़ से खत्म करने के लिए इस नुस्खे में आपको दो साबुत लहसुन ले लेने हैं और इनकी सारी कलियाँ छील लेनी है। जिन लोगों को अर्थराइटिस के कारण घुटनों में दर्द के साथ साथ पूरी बॉडी के जोड़ों में दर्द रहता है, उनके लिए भी ये नुस्खा इतना पावरफुल है कि पहले ही दिन से उनकी बॉडी का हर तरह का दर्द ठीक होने लगेगा। दो लहसुन की सारी कलियाँ छीलने के बाद अब आपको इनको एक ओखली में डालकर कूटना है। जब घुटनों के कार्टिलेज घिस जाते हैं तो उठने बैठने में और चलने फिरने में घुटनों की हड्डियों में अंदर ही अंदर आपस में रगड़ लगती है, जिसके कारण घुटनों में तेज दर्द होता है। इस नुस्खे से घुटनों के घिसे हुए कार्टिलेज वापस बनने लगते हैं और घुटने बिल्कुल नए जैसे हो जाते हैं। ये कुटा हुआ लहसुन हम साइड में रखते हैं और इस नुस्खे को और भी ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए अब लेते हैं दाना मेथी। जिन लोगों के घुटनों में गैप आ गया है और घुटनों में ग्रीस खत्म हो गई हो, इसलिए सीढ़ियाँ चढ़ना तो बहुत दूर की बात है, बल्कि ठीक से चलने में भी दिक्कत आती हो तो इस नुस्खे से घुटनों का गैप भी भर जाएगा और घुटनों की ग्रीस भी फिर से बन जाएगी। इस नुस्खे में दाना मेथी हमको सिर्फ़ दो चम्मच लेनी है। अगर आपको घुटनों में सूजन भी रहती है और पूरे पैरों में ऊपर से नीचे तक दर्द रहता है या फिर घुटनों का दर्द एड़ी तक चलता है, जिसके कारण ज़मीन पर पैर रखने में भी प्रॉब्लम होती है तो इस नुस्खे में दाना मेथी यूज़ करने से ये पूरा दर्द सोख लेगी और आप आराम से चलने भी लगेंगे और सीढ़ियाँ भी चढ़ने लगेंगे। ये दो चम्मच दाना मेथी हमको एक पैन में डालकर बिल्कुल लो फ्लेम पर हल्की सी सेक लेनी है। इससे दाना मेथी का नेचुरल ऑयल एक्टिव हो जाएगा और ये नुस्खा इतना पावरफुल बन जाएगा कि अगर आपके घुटनों की नसों में खिंचाव है और पूरे पैर की नसों में दर्द है तो वो भी इससे ठीक हो जाएगा। जैसे ही दाना मेथी में से भीनी भीनी खुशबू आने लगे, इसको गैस से उतार लेना है और एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने देना है। दोस्तों, जब घुटनों में दर्द होता है तो हम टेढ़े मेढ़े चलते हैं, जिसके कारण कमर में दर्द और हिप्स में दर्द रहने लगता है। इस नुस्खे से ये सब प्रॉब्लम्स भी जड़ से खत्म हो जाएँगी। मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बोला था ना कि हम तीन चार छोटी छोटी चीज़ें इस नुस्खे में लेंगे तो अब ये तीसरी चीज़ है अदरक। इस नुस्खे में अदरक यूज़ करने से ये घुटनों की सूजन खत्म करती है और उठने बैठने में जो घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है, वो घुटनों में वात के कारण आती है। तो अदरक इस वात की प्रॉब्लम को भी जड़ से खत्म कर देगी। इस नुस्खे में हम अदरक की दो गांठ ले लेंगे और इनको अच्छी तरह धो लेंगे।
जैसा मैं दिखा रही हूँ, उतनी बड़ी नहीं हो, थोड़ी कम हो तो भी चलेगी। बहुत से लोगों को साइटिका की प्रॉब्लम होती है और उसके कारण भी उनके घुटनों में भी तेज दर्द रहने लगता है। तो ये नुस्खा यूज करने से घुटनों का दर्द और साइटिका ये दोनों ही प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। अब हम अदरक की इन दोनों गांठों को ओखली में डालेंगे और अच्छी तरह कूट लेंगे। इससे ये नुस्खा बहुत ही बढ़िया बनेगा, इतना पावरफुल बनेगा कि घुटनों के दर्द को तो ये जड़ से खत्म करेगा ही, साथ ही साथ हाथों में दर्द हो, उंगलियां टेढ़ी होने लगी हो, गर्दन में दर्द हो, कमर में दर्द हो, सब में ये नुस्खा बहुत बढ़िया असर दिखाता है। बस अब आपको क्या करना है कि एक बड़े पतीले में आपको दो ग्लास पानी डालना है और फिर ये पानी आपको गैस पर फुल आंच पर गर्म होने देना है। आप पतीले को ऐसे ढक देंगे तो जल्दी से पानी गर्म हो जाएगा। जब पानी उबलने लगेगा तब हम गैस की फ्लेम बिल्कुल कम कर देंगे और इस बड़े पतीले के अंदर एक छोटा पतीला रखेंगे। इस छोटे पतीले में हम डालेंगे एक कप तिल का तेल, क्योंकि ये घुटनों में ग्रीस भी बनाएगा, घुटनों के कार्टिलेज सूख गए हैं तो उनको भी फिर से बना देगा और घुटनों का दर्द भी जड़ से खत्म कर देगा। अब इस तिल के तेल में हम डालेंगे जो तीनों चीजें हमने तैयार की थी, तो ये हमने डाला कूटा हुआ लहसुन, साथ में हमने इसमें डाली ये हल्की सी भुनी हुई दाना मेथी और फिर इसमें हमने डाल दी ओखली में कूटी हुई ये अदरक। बस अब इसको पांच मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर हम गर्म होने देंगे। डायरेक्ट तेल गर्म करके उसमें लहसुन जलाने से भी ज्यादा असरदार तरीका ये है कि इस तरह तिल के तेल में इन सब चीजों को पानी की भाप में पकने दिया जाए। इससे इन तीनों चीजों का पूरा सत और पूरा नेचुरल ऑयल इस तिल के तेल में आ जाता है। इसको पकाते टाइम जब भी आपको लगे कि इसको मिक्स करने की जरूरत है तो आप इसको थोड़ा हिला दें। तो पांच मिनट में ये जबरदस्त पावर वाला तेल बिल्कुल तैयार है। अब इसको ठंडा होने देंगे और फिर इसको यूज करने का तरीका देखेंगे। देखिए अब ये ठंडा हो गया है, तो अब इसको बिना छाने ही किसी कांच के मर्तबान में भर लीजिए। इससे ये बहुत लंबे टाइम तक खराब नहीं होता है। तो एक बार बनाने के बाद ही ये आपको कम से कम एक महीने तक काम आता रहेगा। अब आप क्या कीजिए कि जब आप गर्मी के मौसम में इसको यूज कर रहे हैं तब आप सुबह नहाने के बाद इस मर्तबान में से थोड़ा सा तेल लीजिए और बिना गर्म किए ही हल्के हाथों से अपने घुटनों पर इसकी मालिश कीजिए। अगर आपको बॉडी में और भी कहीं दर्द है तो वहां भी आप इस तेल से मालिश कीजिए। ऐसे ही एक बार रात को सोने से पहले भी इस तेल से अपने घुटनों पर मालिश कीजिए। फिर जब सोएं तो बहुत ठंडी हवा अपने घुटनों पर नहीं लगने दें। आप देखेंगे कि एक रात में ही ये तेल आपके घुटनों का दर्द चूस लेगा और सुबह तक आपको बहुत फायदा दिखेगा। अगर आप इस तेल को सर्दियों में लगाएं तो थोड़ा सा गर्म करके लगाएं और दिन में थोड़ी देर धूप में बैठें ताकि आपके घुटनों को धूप से सेक हो जाएगा। तो आप अपने घुटनों के दर्द को जड़ से खत्म करने के लिए ये तेल बनाइए और इसको पूरा खत्म होने तक डेली लगाइए। एक महीना अगर आपने डेली इस तेल से घुटनों की मालिश कर ली तो आपके घुटनों को नया जीवन मिल जाएगा और आपकी लाइफ बिल्कुल हेल्दी और हैप्पी हो जाएगी। तो ये तेल आज ही बनाइए और यूज कीजिए। आपसे अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी।